Hello guys, this is Anmol. आज की वीडियो में मैं आपके साथ बेस्ट मेथड शेयर करूंगा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के लिए। अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखते हो, इसको समझते हो एंड वीडियो देखने के बाद उस मेथड को फॉलो करोगे, डेफिनेटली आपको रीडिंग में इंप्रूवमेंट दिखेगी एंड रीडिंग में 9 बैंड स्कोर करना भी पॉसिबल है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है एंड ये भी बताऊंगा कि जो रीडिंग में इन्फॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करी होती है उसमें इंटरेस्ट आपने कैसे बनाना है। एंड आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको कनाडा के रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, जैसे कि पीआर के प्रोग्राम्स हो गए, जब आप कनाडा प्लस टू करके आते हो तो कौन सी चीज़ों का आपने ध्यान रखना है, वो इन्फॉर्मेशन आप मेरे दूसरे चैनल के ऊपर चेक कर सकते हो। सो, अभी ना इसको ध्यान से समझना, मैं आपको डिटेल में बताऊंगा कि क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है, जो इन्फॉर्मेशन हमें पैसेज में प्रोवाइड करी होती है उसको यूज़ करके हम अपनी रीडिंग की स्किल्स को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। जो पैसेज अभी हम सॉल्व कर रहे हैं, जिस पैसेज के क्वेश्चंस, उस बुक का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है, आप वहाँ चेक कर सकते हो। तो हमारे पास चार ऑप्शंस हैं, एमसीक्यू हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं कि भाई पहले पैराग्राफ में जो राइटर है उसने क्या मेंशन करा है माइक्रोब्स के बारे में। चार ऑप्शंस हमें दिए हैं, एनवायरनमेंट के रिलेटेड कि वो बहुत जल्द अडेप्ट कर लेती हैं, दूसरा एक रिस्क के बारे में बात हुई है, तीसरा कि एनिमल लाइफ में अगर हम कंपैरिजन करें उसका प्लांट लाइफ के साथ, एक केस में वो ज़्यादा प्लेंटीफुल है, एंड लास्ट फिर उन्होंने कंपैरिजन करा है ह्यूमन रेस के साथ। तो अभी इसमें कौन सी सही ऑप्शन है? सो मैं आपको रेकमेंड करूँगा जब भी आप कोई भी पैसेज सॉल्व करते हो उसका टाइटल इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता जितना उसका फर्स्ट पैराग्राफ इंपॉर्टेंट होता है। जब आप फर्स्ट पैराग्राफ रीड कर लेते हो आपको आइडिया हो जाता है कि इसमें क्या बात करी है, चाहे फिलअप्स होती चाहे हेडिंग्स होते, भाई पहला पैराग्राफ आपने हमेशा रीड करना है। एंड इस टाइम क्या हुआ, जब हम पहला पैराग्राफ रीड करेंगे वो हमारी हेल्प करेगा पहला क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। पहला पैराग्राफ रीड करते हैं, microbes most of them bacteria have populated this planet since long before animal life developed and they will outlive us. Invisible to the naked eye and they are ubiquitous. They inhabit the soil, air, rocks and water and are present within every form of life. तो यहाँ तक हमने इन्फॉर्मेशन रीड करी। लास्ट लाइन में किसी एक बंदे का नाम यूज़ हुआ है, चाइनीज़ नेम है, एंड बेसिकली ये ऑथर के रिलेटेड इन्होंने बताया है कि उसने एक एक्सप्लेन करा है, Yong explains in his utterly absorbing and hugely important book. But यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ, इन्फॉर्मेशन पूरी नहीं प्रोवाइड करी उस सेंटेंस की। जब इस तरीके की इन्फॉर्मेशन होती है ना, यहाँ से not given वाले क्वेश्चंस बनते हैं। एक चीज़ मैंने आज आपको और बता दी रीडिंग की। एक हमने यहाँ पे रीड करा यूबिक्यूटस एंड दूसरा प्लेंटीफुल, दो हमें नए वर्ड देखने को मिले। फर्स्ट का मीनिंग है कोई ऐसी चीज़ वो जो बड़ी ही कॉमन हो एंड uh, सब जगह वो देखी जा सकती हो, जैसे कि पोल्यूशन की प्रॉब्लम सभी जगह पे है।
सेकंड, प्लेंटीफुल मतलब उनकी गिनती ज़्यादा है, कि यहाँ पे क्वेश्चन का मीनिंग है कि एनिमल लाइफ में वो ज़्यादा मिलेंगे अगर आप कंपैरिजन करो प्लांट लाइफ से, तो यहाँ पे ये इसका मीनिंग है। इसीलिए सभी कहते हैं कि रीडिंग में वोकेबलरी इंपॉर्टेंट होती है। आज आपको दो मीनिंग पता लगे, इसको नोटबुक पे लिखो, इसके एग्जांपल्स बनाओ ताकि नेक्स्ट टाइम आप राइटिंग में भी यूज़ कर पाओ। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है बट मैं अपना बेस्ट ट्राई कर रहा हूँ कि आप इसको समझ सको। तो यहाँ पे हम एलिमिनेशन मेथड यूज़ करेंगे जिसको मैं ई एम कह देता हूँ। तो पहला ऑप्शन देखते हैं कि अगर उसके बारे में बात हुई है कि वो they can adapt quickly to their environment, second risk के रिलेटेड, थर्ड कंपैरिजन, फोर्थ भी कंपैरिजन। तो जब हमने पूरा पैराग्राफ रीड कर, उसमें हमें क्या समझ में आया, पहले ये देखते हैं कि कब से वो एग्जिस्ट कर रहे हैं, वो कॉमन है एंड वो हर एक फॉर्म में प्रेजेंट है एंड एक ऑथर के बारे में बात हुई है। इन चार सेंटेंसेस से हमें कोई इन्फॉर्मेशन मिली है कि भाई कोई रिस्क के बारे में बात हुई? बिल्कुल नहीं। ना ही यहाँ पे कंपैरिजन हुआ है कि कौन सी लाइफ में वो ज़्यादा प्लेंटीफुल हैं। तो बी एंड सी तो हमारी ऑप्शंस नहीं आएंगी। उनके बारे में अलग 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 बात ज़रूर हुई है कि कौन सी फॉर्म में वो देखे जा सकती हैं, हर एक फॉर्म में वो एग्जिस्ट करते हैं, बट उन्होंने ये नहीं बताया कि वो अपने एनवायरनमेंट में ईज़िली अडेप्ट कर लेते हैं। इसका आंसर इसकी फर्स्ट लाइन में ही था। यहाँ पे इन्होंने मेंशन करा हुआ है ना, they will outlive us, us यहाँ पे ह्यूमन है and definitely they will continue to exist for longer than the human race. And अगर आप आउटलिव का मीनिंग देखोगे, उसका मीनिंग होता है कि उनका जो लाइफ स्पैन होता है वो ज़्यादा हो। तो अभी आपने क्या करना है, माइक्रोब्स के बारे में आपने और कुछ फैक्ट रीड करने हैं इंटरनेट पे। इससे क्या होगा, आपकी हैबिट बन जाएगी अगर आपको इस तरीके का पैसेज आता है उसमें इंटरेस्ट बनाने की, एंड आपको कोई इन्फॉर्मेशन भी मिलेगी, कुछ आप नया सीखोगे, राइट। यही एक तरीका होता है रीडिंग में इंटरेस्ट बनाने का। जब एक बार आपका इंटरेस्ट बनने लगा, अंडरस्टैंडिंग आपको हो जाएगी, क्योंकि रीडिंग गेम ही अंडरस्टैंडिंग की होती है। तो पहले क्वेश्चन का हमारा आंसर आएगा डी। एक मैं यहाँ पे आपको और ट्रिक बताता हूँ। जो एमसीक्यू वाले क्वेश्चंस होते हैं ना, वो डिपेंड करते हैं कि स्टेटमेंट क्या लिखी है। जैसे कि इन्होंने लिखा है, in the second paragraph the writer is impressed by the fact that. जिस तरीके की स्टेटमेंट होती है उसी नज़रिए से आपको पैराग्राफ रीड करना होता है। कुछ स्टूडेंट्स को लगता है कि जब वो पूरा पैराग्राफ रीड करेंगे फिर उसके बाद ऑप्शंस रीड करनी है। ये सबसे गलत मेथड है। जो क्वेश्चन की स्टेटमेंट होती है वो डिसाइड करती है कि किस तरीके से आपने वो इन्फॉर्मेशन को यूज़ करके आंसर करना है। जैसे कि इस क्वेश्चन में बताया है कि सेकंड पैराग्राफ में कौन से फैक्ट से वो इम्प्रेस हुआ। हमें कोई लेना देना नहीं है कि भाई बाकी इन्फॉर्मेशन क्या है, उसमें एक फैक्ट फाइंड करना है जिससे वो इम्प्रेस हुआ है, उस हिसाब से हमने इसका आंसर लगाना है।
अगर आप इस पूरे पैराग्राफ में इंफॉर्मेशन रीड करो, आपको कोई फैक्ट के रिलेटेड कोई अच्छा सा सेंटेंस मिल रहा है, आप ट्राई करो। एंड फैक्ट क्या होता है, जैसे कि नंबर्स हो गए, फैक्ट में नंबर्स की बात होती है, या फिर कोई आप कह सकते हो कोई ऐसी करेक्टरिस्टिक होगी, कोई प्रॉपर्टी होगी किसी पर्टिकुलर चीज़ की, उसकी बात होती है। तो इस पैराग्राफ में अगर आप सर्च करो, यहाँ पे थर्ड सेंटेंस देखो, what is amazing is that. Amazing हो गया, इंटरेस्टिंग हो गया एंड सरप्राइजिंग हो गया, तो ये सभी फैक्ट होते हैं जब हम फैक्ट के लिए इनको यूज़ करते हैं। तो अभी इस फैक्ट को रीड करते हैं। What is amazing is that while the number of human cells in the average person is about 30 trillion, the number of microbial ones is higher, which is about uh, 39 trillion. तो डिफरेंस कितने का आ गया? 9 ट्रिलियन का, जो कि बहुत ज़्यादा होता है कि जो सेल्स की गिनती है उनमें ज़्यादा है। चार ऑप्शंस हैं, आप चारों को रीड करो एंड बताओ इसका आंसर क्या है। एंड साइंटिस्ट को यहाँ पे लेकर आ रहे हैं कि उनकी अंडरस्टैंडिंग बड़ी लिमिटेड होती है कि वो कैसे बिहेव करते हैं। Third, the average individual has more microbial cells than the human ones. ये एक फैक्ट है, means this is amazing, right? तो ऑब्वियसली वो इस फैक्ट से इम्प्रेस हुआ है। तो इसका आंसर हमारा सी आ गया। जैसे कि मैंने पहले बताया था, जो भी आपको मेन यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिल रही है उसको गूगल पे सर्च करना है। अगर आप इसके रिलेटेड सर्च करते तो ये फैक्ट इंटरनेट पे आता। तो यहाँ से हम अपना इंटरेस्ट और बना सकते हैं रीडिंग के पैसेजेस में। तो लास्ट वाला तो वही आपके लिए है, मैं तो उसको सॉल्व नहीं करूँगा क्योंकि आपकी भी प्रैक्टिस थोड़ी होनी चाहिए। कई बार होता है कि इन्फॉर्मेशन हमें पहले सेंटेंस में मिल जाती है, कई बारी बीच में मिलती है, कई बारी हमें पूरा पैराग्राफ रीड करना पड़ता है। फिफ्थ पैराग्राफ में राइटर क्या कर रहा है, जैसे कि मैंने पहले बताया था, किस नज़रिए से आपको पैसेज को देखना है वो स्टेटमेंट बताएगी। उन्होंने ये नहीं कहा कि इम्प्रेस हुआ है, वो कर क्या रहा है, डिस्कवरी कैसे बनी, कोई साइंटिस्ट की थ्योरी होगी, कन्फ्यूज़न हो गई एंड हमेशा साइंटिस्ट कन्फ्यूज़ ही रहते हैं। लास्ट है कि डिटेल्स वगैरह क्या हैं भाई डिजीज़ेस के बारे में। एंड यहाँ पे लास्ट सेंटेंस में एक थ्योरी है, अगर आप चाहो उसके बारे में रीड कर सकते हो अपना इंटरेस्ट बनाने के लिए। जिन स्टूडेंट्स के पास मेडिकल था प्लस टू में, प्लस वन में, उनको तो ये टॉपिक्स रीड करने बड़े ही अच्छे लगेंगे। मुझे भी थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन मिली, चाहे मैंने नॉन मेडिकल करा था, because learning is a never ending journey, right? तो आप कुछ ना कुछ तो सीखते रहते हो। आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। आप वीडियो को दोबारा देख सकते हो इसको और अच्छा समझने के लिए। नेक्स्ट टाइम जब आप देखोगे आपके दिमाग में नए आइडियाज़ आएंगे, चाहे आप एक्सपेरिमेंट करके देख लेना। कोई भी आपका क्वेश्चन है नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, अपने एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हो ताकि दूसरे स्टूडेंट्स के लिए वो हेल्पफुल रहे। एंड इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, मुझे भी अच्छा लगता है जब आप लाइक करते हो एंड मैं आपके लिए और वीडियोस लेकर आऊँगा। Thanks for watching this video guys, have a great day.